पूरे देश में संपूर्ण लॉकडाउन का एलान करते वक्त पिये मोदी ने कोरोना वाइरस की चेन तोड़ने की बात गही थी ये वाइरस इंसानों से इंसान में पहुँचता है ऐसे में इसी रोकने के लिए जरूरी है कि कोई इंसान कोरोना का वाहक या करियर ना बने लेकिन दिल्ली के निजाम मुद्दीन में तबलीगी जमात के धार्मिक आयोजन से कोरोना की ऐसी मानव श्रिंखला बनने का डर पैदा हुआ है जिसने खौफ मचा दिया है जरा इस चेन को समझे 27 फरवरी से 1 मार्च के बीच मलेशिया की राजधानी कौईलामपूर में तबलीगी जमात का धार्मिक आयोजन होता है इसके बाद करीब दो हफ़ते दिल्ली के निजाम मुद्दीन में भी जमात का आयोजन होता है जिसमें कौईलामपूर के जलसे में शामिल लोग भी शामिल होते हैं इस जलसे में मलेशिया, बांगलादेश, श्रिलंका, अफगानिस्तान, साओधी अरप, इंग्लेंड, चीन समेथ 15 देशों के लोग शामिल हो सकते हैं मलेशिया का नाम विश्व में उन देशों में गिना जाता है जिनको कोरोना वाइरिस का होट बेड माना जाता है कुछी दिन पहले खबर आई थी कि कौलालंपूर के अंदर एक मस्जित में जो लोगे खटा हुए थे वहीं से तक्षिन पूर्वी एशिया के अंदर कोरोना वाइरिस का फैलना था वो काफी बड़ी मातरा में शुरू हुआ ऐसे में दिली में बेस्ट जो तबलीगी जमायत है उसका मलेशिया कनेक्शन इस समय डराने वाला है बरहाल जब निजाम उद्दीन के धार्मिक आयोजन में शामिल होने वालों के कोरोना संक्रमित होने की खबर आई तो यूपी सरकार सबसे पहले हरकत में आई यूपी सरकार ने गाजयबाद, मेरट, सहारनपूर, मुजफर नगर, शामली, हापुड, बागपत, बिजनौर, नौइडा, लखनौ, वारानसी, भदोही, आगरा, सीतापूर, बाराबंकी, प्रयागराज, पहराइच, गौंडा, बलरामपूर के जिला कप्तानों को उन से जल्द ऐसे 157 लोगों को ढूंड कर निकाला जाए, क्योंकि ये लोग संक्रमित होने की वज़े से समाज के लिए खतराबन कर बैठे हैं, उनसे अपील भी की जा रही है कि अगर वो लोग कहीं हैं, तो निकल कर सामने आएं, और अपनी डॉक्टरी जाच के लिए हाजिर यूपी सरकार ऐसा क्यों कर रही है, इसको समझने के लिए तमिलनाडू का केस समझे, कल तमिलनाडू में कोरोना संक्रमित मिले 17 लोगों में से 10 लोग दिल्ली से लोटे थे, इनमें थाइलैंड के 2 और इंडोनेशिया के 4 नागरिक भी हैं, जो एक गाइड के साथ दिल्ली से ही आये थे, थाइलैंड का नागरिक 22 लोगों के संपर्क में आया, इन सब में COVID-19 पाये गया, इस शक्त से कोरोना इरोड, मदुरई, कोयम बटूर और पेरुन दुरई तक पहुँच गया, हाला कि ये साफ नहीं है कि दिल्ली से पहुँचे ये लोग तबलीगी जमात के आयुजन से लोटे थे, लेकिन इससे ये साफ है कि कोरोना एक इनसान से दूसरे इनसान में तेजी से फैल रहा है, जाने लोग कोरोना का करियर बन गए है, कोरोना के स्चेन को तोड़ने की जरूरत है, लखनों से कुमार अभिशेक, हैदराबाद से आशिश पांडे और द दिली से अश्वर्या पालिवाल के तो आख है।